Hello everyone, welcome to all of you. आप, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है DNS day night study channel. मेरा नाम स्वाति सिंह है और मैं आपको आज स्टार्ट करने वाली हूँ बीएससी फर्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर का जूलॉजी का सिलेबस, जो कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से जो आपका सिलेबस है उसमें आपकी जो फर्स्ट यूनिट है वो है structure and function of cell organelles part one. उसकी जो है आज हम उसके टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, उसमें हमको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, कितनी चीज़ें आपको पढ़नी है, कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उन सब के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो बीएससी फर्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर का Cytology हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो अगर आपको कंप्लीट सिलेबस को डिस्कस करना है बीएससी के, आपको कंप्लीट सिलेबस के बारे में स्टडी करनी है, तो हमारा नवोद्भव बैच का लॉन्च हो चुका है। आप उस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं हमारे इस Helpline नंबर से, जो है कि 7376608660। इस Helpline नंबर पे आप कांटेक्ट करके हमारे जो है कि बीएससी के कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। आप चाहे मैथ्स के स्टूडेंट हो, बायो के स्टूडेंट्स हो, या फिर आप यूजी के किसी भी फैकल्टी से, अगर आप साइंस फील्ड से हैं तो आप ये हमारा बैच ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी टीम आपको यहाँ से कांटेक्ट करेगी। आप इस नंबर पे व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे आपको अपना नाम बताना है, आप किस यूनिवर्सिटी से हैं, आपको अपनी इन्फॉर्मेशन वहाँ देनी है। उसके बाद हमारी टीम आपको कॉन्टैक्ट करेगी और आप हमारा बैच ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए हम अपने कोर्स को स्टार्ट करते हैं। आज हम Cytology के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि Cytology क्या होती है। तो Cytology आपकी जो फर्स्ट यूनिट है उसमें Cytology जो है वो आपको, आपको उसमें क्या पढ़ना है, Cytology का मतलब क्या होता है कि आपको सेल के बारे में पढ़ना है कि सेल क्या होती है, उसमें कौन-कौन से ऑर्गेनल्स होते हैं, वो किस तरीके से फंक्शन करती है, उसमें, उसमें क्या-क्या चीज़ें किस तरीके से होती है, वो किस तरीके से एक दूसरे से कंट्रोल करते हैं, कितने टाइप के होते हैं, ये सारी चीज़ें हमको यहाँ पर डिस्कस करनी है। तो सबसे पहले आपके यूनिट का नाम है structure and function of cell organelles, मतलब कि सेल ऑर्गेनल्स का क्या-क्या स्ट्रक्चर है, उसका क्या फंक्शन है, तो उसके बारे में हमको आप यहाँ आज यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट क्या है कि साइटो सेल क्या होता है। तो सेल क्या होता है हम हम सब जानते हैं कि सेल क्या होगा, आपने अपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़े होंगे कि सेल क्या होता है। सेल जो है वो स्ट्रक्चरल, फंक्शनल और जेनेटिकल यूनिट है आपकी बॉडी की या किसी की भी बॉडी का। अगर कोई ऑर्गेनिज्म है, चाहे वो यूनिसेलुलर हो या मल्टीसेलुलर हो, उसकी बॉडी जो है सेल से मिलके बनी है। सेल जो है वो एक स्ट्रक्चरल मतलब कि वो यूनिट है जहाँ से वो स्ट्रक्चर है जिससे कि किसी भी ऑर्गेनिज्म की, किसी भी लिविंग बींग्स की जो है बॉडी बनी होती है। तो स्टार्ट करने के पहले हम Cytology के डेफिनेशन को समझ लेते हैं कि Cytology क्या होती है, इसका मीन्स क्या होता है, उसके बाद हम अपने टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे आपको Cytology दिया है कि Cytology क्या है। Cytology is a branch of study, मतलब कि एक ऐसी साइंस की ब्रांच है जहाँ पे हम स्टडी करेंगे in which Deals with structure, function, molecular organisations, growth and reproduction and genetic of the cell. मतलब कि Cytology साइंस की एक ऐसी ब्रांच है जहां पे आप सेल की कैसा स्ट्रक्चर हुआ है, कैसा उनका फंक्शन है, किस तरीके से जेनेटिक चीज़ों का ट्रांसफ़र होता है, वो चीज़ें किस तरीके से फंक्शन करती है, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये है मेन Cytology. अभी हम सेल के बारे में डिस्कस करेंगे कि आखिर सेल क्या होता है। तो सेल को डिस्कस करने के पहले ये एक डायग्राम है जो कि एनिमल सेल का है। इसमें जो है कि आपको आपके नेम्स दिए हुए हैं कि सेल में कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। तो देख लीजिए, ये जो आउटर मोस्ट पार्ट्स है उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। ये जो आउटर मोस्ट आपको ऐसे पार्ट दिख रहा है इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। ये सबसे बाहर की कवरिंग होती है जो कि सेलेक्टिव परमिएबल होती है। ये क्या करती है कि जो चीज़ों की रिक्वायरमेंट सेल में होती है उसको सेल के अंदर ट्रांसफ़र करने देती है, या फिर जो चीज़ें रिक्वायर नहीं होती उनके उनका जो सेल में एंट्री है उसको रोक के रखता है। तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का काम होता है। देन नेक्स्ट अगर हम देखें तो यहाँ पे गोल्जी अपरेटस दिया है। इन सब के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जब हम सारे ऑर्गेनल्स के बारे में डिस्कस करेंगे। मेनली इसका फंक्शन क्या होता है कि जो भी प्रोटीन्स का फॉर्मेशन होता है या कोई भी चीज़ सेल के बाहर ट्रांसपोर्ट करनी होती है तो उसकी प्रॉपर पैकेजिंग करना इसका मेन फंक्शन होता है। सिक्रेटरी वेसल्स वेसिकल्स क्या होते हैं, जैसे सेल से कोई भी चीज़ ट्रांसपोर्ट करना है तो एक वेसिकल्स के रूप में उसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन से सेल के बाहर ट्रांसफर किया जाता है। उसके बाद साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म आपके जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और जो न्यूक्लियस के बीच का जो लिक्विड वाला पार्ट होता है जिसमें सारे सेल ऑर्गेनल्स, मतलब कि सारे सेल ऑर्गेनल्स उसमें प्रेजेंट रहते हैं, वो साइटो, उसको साइटोप्लाज्म कहते हैं। इन सारे चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे अपने फर्दर्स की वीडियो में। अभी सिर्फ हम देख रहे हैं कि हमको किन किन चीज़ों के बारे में पढ़ना है। देन नेक्स्ट क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया है कि माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या है कि power house of the cell है, मतलब कि जहाँ पे एनर्जी बनती है, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया है। उसके बाद नेक्स्ट है rough endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum क्या कि जो रेटिकुलम होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, वो दो प्रकार के होते हैं, एक रफ और एक स्मूथ। तो जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वहाँ पे क्या होता है कि प्रोटीन्स के फॉर्मेशन होते हैं, तो वहाँ पे राइबोसोम्स होते हैं जो कि प्रोटीन्स के फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। ये आपका न्यूक्लियस के पार्ट्स है कि न्यूक्लियस में क्या क्या होता है, न्यूक्लियर पोर होता है, न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियोप्लाज्म होता है, न्यूक्लियर इन्वेलप होता है। इन सब के बारे में हम फर्दर की यूनिट में डिस्कस करेंगे। उसके पहले यहाँ पे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है कि स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, मैंने बताया कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो प्रकार के होते हैं, एक रफ और एक स्मूथ। तो स्मूथ वाले में क्या है कि लिपिड्स का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट है cell membrane, cilium, ribosomes, lysosome, centriole, centrosome, peroxisome, ये सारे सेल ऑर्गेनल्स हैं। इन सब के बारे में भी हम फर्दर स्टडी करेंगे। और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर है।
सेल का फिगर देखने के बाद हम यहाँ देख रहे हैं कि आपकी बॉडी सेल से मिलके बनी है, तो किस तरीके से उसका लेवल है, किस तरीके से सेल जुड़ के, जैसे आपको पता है कि सेल जुड़ के टिश्यू बनाते हैं जिसको ऊतक कहते हैं, ऊतक फिर चल के ऑर्गन्स बनाते हैं, तो इस तरीके से उसका जो लेवल होता है वो है ऑर्गेनाइजेशन। तो ऑर्गेनाइजेशनल लेवल्स मतलब किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन होके आपकी कंप्लीट बॉडी बनती है। तो नॉर्मली जब आप बहुत ज़्यादा लो लेवल पे जाके देखेंगे तो स्टार्टिंग तो एटम से होती है, फिर मॉलिक्यूल्स होते हैं, फिर मैक्रो मॉलिक्यूल्स होते हैं। और लेकिन जब हम स्टडी करते हैं एज अ बायोलॉजी तो हम देखते हैं कि जो सेल की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है उसको सेल कहते हैं। तो सेल है, सेल से मिलके जब ग्रुप ऑफ द सेल मिलते हैं और वो एक साथ एक सेम फंक्शन करने में मतलब कि कंट्रीब्यूशन करते हैं तो वो उसको हम टिश्यू कहते हैं। टिश्यू मतलब कि ग्रुप ऑफ द सेल, मतलब बहुत सारे सेल्स मिलके एक किसी पर्टिकुलर फंक्शन को कंप्लीट करते हैं उसे टिश्यू कहते हैं। प्लांट्स के भी टिश्यूज होते हैं, एनिमल्स में भी टिश्यूज होते हैं, उनका अपना पर्टिकुलर फंक्शन होता है। टिश्यू मिलके जो है कि ऑर्गन्स बनाते हैं। जब टिश्यू बहुत बहुत सारे टिश्यूज मिलके एक पर्टिकुलर ऑर्गन बनाते हैं, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनता है, ऑर्गन सिस्टम से पूरा पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म बनता है। इस तरीके से जो है कि ऑर्गेनाइजेशनल लेवल होता है कि किस तरीके से सेल से टिश्यू बनता है, टिश्यू से जो है कि आगे चल के ऑर्गन बनते हैं, ऑर्गन से फिर ऑर्गन सिस्टम बनता है और फिर वहाँ से जाके आपका पर्टिकुलर कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बनता है। तो सेल में ये इसका लेवल है कि किस तरीके से सेल से टिश्यू, टिश्यू से फिर ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम और ऑर्गेनिज्म बनता है। तो सेल नॉर्मली क्या है कि आपके शरीर के स्मॉलेस्ट यूनिट्स है जिनके मिलके आपके शरीर या किसी भी लिविंग थिंग्स की बॉडी मिलके बनी होती है। जैसे आप एग्जांपल ले सकते हैं कि अगर कोई बिल्डिंग बन रही है तो उसमें ईंट होते हैं, वो ईंट होते हैं उनको जोड़ जोड़ के पूरी बिल्डिंग बनाई जाती है। वो बिल्डिंग कितनी भी बड़ी हो लेकिन वो बनी ईंट से होती है, तो वो कह सकते हैं कि ईंट जो है वो आपकी बॉडी के सेल्स है, जैसे उस बिल्डिंग में वो ईंट्स होती है। तो ये एग्जाम्पल लेके आप इसको समझ सकते हैं। इसके बाद हम थोड़ा सा देख लेते हैं history के बारे में कि सेल की history क्या होती है, किस तरीके से सेल की डिस्कवरी हुई थी, पहले कौन से साइंटिस्ट ने उसको डिस्कवर किया था, उसके बारे में बताया था, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे थोड़ा सा देखेंगे। आपको शायद ये चीज़ें इलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़ाई गई हो, आपको याद हो, पर फिर भी हम इस चीज़ों को एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहले क्या है, cell is the functional and structural genetical unit of life, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया कि सेल क्या है, फंक्शनल, मतलब कि सारे फंक्शन आपके सेल के कोई भी फंक्शन हो, सारे मेटाबॉलिज्म किसी सेल के अंदर होते हैं, मतलब कि सारे फंक्शन आपकी बॉडी के सेल में होते हैं। और एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर होता है सेल का, वो स्ट्रक्चर के अंदर ही सारे फंक्शन होते हैं, तो वो स्ट्रक्चरल उसी से मिलकर आपकी बॉडी बनी है, तो वो आपके स्ट्रक्चर को भी बना रही है और सारे फंक्शन भी कर रही है। और जेनेटिकल यूनिट भी होती है, आपको पता है कि जेनेटिकल चीज़ें क्या है, डीएनए है, आरएनए है। डीएनए आरएनए आपके आपके फादर से आपके पेरेंट्स से आप में ट्रांसफर होते हैं, तो वो कहाँ होते हैं, सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, वहाँ से चीज़ें ट्रांसफर होती है, तो वो सेल के अंदर है। तो जेनेटिकल यूनिट भी सेल की जो है उसको आ, मतलब कि जेनेटिकल यूनिट को भी मतलब कि सेल में कंसीडर किया जाता है कि वो भी जेनेटिकल यूनिट है। उसके बाद सेल की अगर हम डिस्कवरी की बात करें तो सेल की डिस्कवरी सबसे पहले एक साइंटिस्ट थे रॉबर्ट हुक। उन्होंने क्या किया था कि उन्होंने कॉर्क सेल्स ली थी, जो प्लांट्स में कॉर्क होते हैं, उन सेल को उन्होंने माइक्रोस्कोप में देखा था। जब उन्होंने उस सेल को माइक्रोस्कोप में देखा तो उन्होंने जो है कि एक डेड सेल को देखा था। जब उन्होंने डेड सेल्स को देखा तो उनको वो स्ट्रक्चर, जैसे मधुमक्खी का छत्ता होता है, बीहाइव जिसे कहते हैं, उसकी तरह का उनको स्ट्रक्चर वहाँ पे देखने को मिले, क्योंकि उन्होंने एक पर्टिकुलर सेल नहीं देखा था, उन्होंने एक डेड सेल देखा था जहाँ पर कि सिर्फ सेल वॉल थे और बीच का जो स्पेस था वो खाली था। तो इन्होंने इसलिए इसका नाम सेलुला रखा। सेलुला मीन्स क्या कि कोई हॉलो स्पेस, कोई खाली जगह है, तो इन्होंने इसका नाम सेलुला रखा। तो रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले सेल की डिस्कवरी की थी। वो कब उन्होंने किया था? 1665 में। और उनकी एक बुक थी माइक्रोग्राफिया, जिन्होंने, जिसमें उन्होंने सेल के बारे में कंप्लीट डिटेल्स अपनी दी थी। उसके बाद इन्हों, इनके, इनके फंक, इनके वर्क के बाद जो है अदर साइंटिस्ट आते हैं, एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। इन्होंने क्या, क्या किया था कि इन्होंने अपना एक सेल्फ जो है माइक्रोस्कोप बनाया था। उस माइक्रोस्कोप से इन्होंने, अ, बहुत सारी चीज़ों को देखा था। तो इनके माइक्रोस्कोप की क्वालिटी अदर साइंटिस्ट के हिसाब से बहुत अच्छी थी, तो उन्होंने बहुत सारी लिविंग थिंग्स को, बहुत सारी चीज़ों को डिस्कवर किया था। इसलिए एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने क्या किया था कि बारिश के पानी, तालाब से पानी उठा के उन्होंने उसमें जो है कि अपने माइक्रोस्कोप से देखा था, तो वहाँ पे उन्होंने सबसे पहले लिविंग सेल्स को देखा था। अगर आपके एग्जाम में आता है कि किसने सेल को डिस्कवर किया था, तो आप रॉबर्ट हुक के साथ जाएंगे, उन्होंने 1665 में ये काम किया था। लेकिन अगर आपको पूछता है कि फर्स्टली लिविंग सेल किसने डिस्क्राइब किया था, तो वो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक है। मतलब कि एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने लिविंग सेल डिस्कस किया, अ, डिस्कवर किया था, जबकि रॉबर्ट हुक ने क्या किया था कि उन्होंने सेल डिस्कवर किया था। तो ये एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक है। फिर रॉबर्ट ब्राउन क्या है, उन्होंने न्यूक्लियस को डिस्कवर किया था। सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस होते हैं, तो उस न्यूक्लियस की डिस्कवरी जो की थी वो रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। यहाँ पे अगर सेल है तो यहाँ पे जो न्यूक्लियस है इसको खोजा किसने था, रॉबर्ट ब्राउन ने। इन्होंने सेल के न्यूक्लियस के बारे में बताया था, जबकि सेल के बारे में रॉबर्ट हुक ने बताया था। उसके लिविंग फॉर्म को सबसे पहले ल्यूवेनहॉक ने देखा था। उन्होंने, जो रॉबर्ट ब्राउन थे, उन्होंने सेल को खोजा था और बताया था कि जो सेल है, अ, जो न्यूक्लियस है सेल के अंदर, वो क्या है, fundamental and constant component of the cell. मतलब कि जो सेल में न्यूक्लियस होता है वो साइटोप्लाज्म से उनका एक कांस्टेंट मेंटेन होता है। मतलब कि वो पूरे सेल के, मतलब कि अगर कोई न्यूक्लियस है तो इस सेल में कौन-कौन से फंक्शन होंगे वो उस सेल द्वारा कंट्रोल किया जाता है। जैसे आपकी बॉडी में फंक्शन आपके ब्रेन कंट्रोल करते हैं, उसी तरीके से सेल के फंक्शन न्यूक्लियस कंट्रोल करता है। इसीलिए इसको सेल ऑफ द, मतलब कि सेल का ब्रेन भी कहा जाता है। तो ये, अ, रॉबर्ट ब्राउन ने बताया था। आपको तीन साइंटिस्ट के बारे में यहाँ पे पढ़ने को मिला। पहला Robert Hooke, then Robert, Antonie von Leeuwenhoek, उसके बाद रॉबर्ट ब्राउन के बारे में आपको देखने को मिला।
उसके बाद क्या हुआ कि सेल थ्योरी आपको पढ़नी होती है कि सेल थ्योरी क्या है, सेल थ्योरी किसने दी, सेल थ्योरी में क्या हुआ था, तो इसको डिस्कस कर लेते हैं आपको सेल थ्योरी के बारे में कि सेल थ्योरी क्या है कि दो साइंटिस्ट थे, एक स्लाइडन थे और एक स्वान थे। उन्होंने अपना अपना अलग अलग फंक्शन किया। उसके बाद दोनों उन्होंने मिलकर एक थ्योरी पब्लिश की जिसे थ्यू, सेल थ्योरी कहते हैं। फिर बाद में एक साइंटिस्ट हैं जिनका नाम रुडोल्फ विर्चो था, उन्होंने जो है कि सेल थ्योरी में अपना भी कंट्रीब्यूशन दिया, एक कॉन्सेप्ट अपना भी दिया, जिसके बाद कंप्लीट सेल थ्योरी दी गई। तो पहले इन साइंटिस्ट के बारे में जान लेते हैं कि एक जर्मन बॉटनिस्ट थे, मतलब कि जो लोग प्लांट्स पे काम करते हैं, प्लांट्स की स्टडी करते हैं, उनको बॉटनिस्ट कहते हैं। वो जर्मन्स के थे। 1938 में उनका क्या नाम था, जैकब स्लाइडन था। तो उन्होंने क्या किया कि एक आइडिया दिया कि जो cell are the unit of structure in the plant, मतलब कि जो प्लांट होते हैं उनकी बॉडी सेल से मिलकर बनी होती है। आज हमको आपको ये बात पता है कि हर जो लिविंग थिंग है उसकी बॉडी सेल से मिलकर बनी है, लेकिन उस टाइम लोगों को ये चीज़ें नहीं पता थी। तो सबसे पहले 1938 में जर्मन बॉटनिस्ट जैकब स्लाइडन ने बताया कि जो सेल प्लांट की बॉडी है वो सेल से मिलकर बनी है। उसके बाद एक ईयर के बाद 1839 में एक जूलॉजिस्ट थे, ब्रिटिश जूलॉजिस्ट, मतलब कि वो जूलॉजी मतलब जीवों पे अध्ययन करते थे, उन्होंने उनका नाम था श्वान। उन्होंने बताया कि cell are the unit of the structure of animals, मतलब वो एनिमल्स पे काम करते थे, तो उन्होंने एनिमल्स में बताया कि ये जो है सेल जो है कि वो एनिमल्स का भी स्ट्रक्चर है, मतलब कि एनिमल्स की भी बॉडी सेल से मिलके बनी है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, all the cell covered with a thin membrane and called plasma membrane. हमको पता है कि सेल के बाहर की जो सबसे कवरिंग होती है, जैसे ये सेल है तो इसके सबसे बाहरी वाली जो कवरिंग है उसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं, लेकिन तब ये चीज़ें नहीं पता थी। उन्होंने बस इतना बताया था कि सेल के बाहर एक थिन कवरिंग होती है, लेकिन उसका नाम उन्होंने नहीं दिया था। उन्होंने कहा था कि सेल के बाहर एक थिन कवरिंग होती है जिसको कि हम आज प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। उसके बाद इन्होंने बताया था कि जो एनिमल सेल्स होते हैं उनमें कुछ ऐसा नहीं पाया जाता जो कि प्लांट सेल्स में पाया जाता है। तो आपको पता है प्लांट सेल में इसके चारों तरफ एक सेल वॉल भी पाई जाती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसके बाहर सेल वॉल है। तो उन्होंने जूलॉजिस्ट वो थे, लेकिन उन्होंने प्लांट पे भी स्टडी किया और उन्होंने बताया कि जो सेल वॉल होते हैं वो प्लांट्स में पाए जाते हैं और प्लांट्स की सेल में एक एक्स्ट्रा कवरिंग पाई जाती है जिसे सेल वॉल कहते हैं। तो ये स्लाइडन और स्वान ने मिलकर बताया था कि ये चीज़ें होती हैं। उसके बाद जो है कि उसके बाद रुडोल्फ विर्चो जी आए थे, इन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया था सेल थ्योरी में। इन्होंने जब अपना कंट्रीब्यूशन दिया सेल थ्योरी में तब सेल थ्योरी कंप्लीट मानी गई, क्योंकि दोनों साइंटिस्ट ने मिलकर सिर्फ इतना बताया था कि चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल्स हो उनकी बॉडी क्या है कि सेल से मिलकर बनी हुई है। लेकिन रुडोल्फ विर्चो का कहना था कि जो नई, जो अभी के सेल मतलब कि जो सेल है उससे जो नई सेल बन रही है वो किसी पहले से प्रेजेंट सेल से मिलकर बनती है। मान लीजिए कि एक सेल से डिवीजन करके दो सेल्स बन रहे हैं, एक सेल से डिवीजन करके दो सेल बन रहे हैं, लेकिन इसका मतलब कि ये दोनों जो सेल है वो किसी पहले की सेल से बन रहे हैं और ये वाली जो सेल है हो सकती इसकी भी कोई मदर सेल रही होगी जहाँ से इसका फॉर्मेशन हुआ होगा। तो उन्होंने यही कहा था कि ओमनीज सेलुला ई सेलुला, मतलब कि जो पहले से एग्जिस्टिंग सेल्स है उसी से नई सेल्स का फॉर्मेशन होता है। तो ये जो है कि इन्होंने अपनी थ्योरी दी थी। सबसे पहले इनका मेन ये था कि चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल्स हो, सबकी बॉडी जो है सेल से मिलके बनी होती है। सेल क्या होता है, स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है बॉडी की। और रुडोल्फ विर्चो ने बताया था कि जो प्री एग्जिस्टिंग सेल्स है उन्हीं से नई सेल का फॉर्मेशन होता है। तो फिर इसके बाद में इसके बहुत सारे ड्रॉबैक्स भी आए थे और फिर इनका जो, इन्होंने जो बोला था उसको एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किया था लुइस पाश्चर ने। लुइस पाश्चर ने आ, मतलब कि पहले इसके पहले होता था कि लाइफ की ओरिजिन जो है अपने आप हुई, स्पॉन्टेनियसली हुई है, लेकिन फिर रुडोल्फ विर्चो के बाद लुइस पाश्चर ने कंफर्म किया कि लाइफ जो है खुद ब खुद नहीं बनी है, कोई प्री एग्जिस्टिंग लाइफ थी जहाँ से कि न्यू लाइफ को बनाया गया है। तो इस तरीके से ये सेल थ्योरी थी। मॉडर्न सेल थ्योरी के जो मतलब की चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई वो यहाँ पे लिखी है, एक बार रीड कर लेते हैं। मॉडर्न सेल थ्योरी में क्या क्या चीज़ें थी जब रुडोल्फ विर्चो ने अपना चीज़ ऐड कर दिया उसके बाद, तो all known living things are made up of cell, मतलब कि जो भी लिविंग सेल, लिविंग थिंग है वो सेल से मिलके बनी हुई है। The cell is the structural and functional unit, ये तो आपको पता है कि सेल जो है वो स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है सभी लिविंग थिंग्स की। उसके बाद थर्ड क्या है, all cell come from pre existing cell, जो कि रुडोल्फ विर्चो ने बताया था। बाय डिवीजन, मतलब कि एक सेल है उससे डिवीजन करके आगे वाली जनरेशन बनेगी, उससे डिवीजन करके आगे वाली जनरेशन बनेगी। फिर spontaneous generation does not occur, मतलब कि इसके पहले तक ये लगता था कि लाइफ कहीं भी अपने से एग्जिस्ट कर, मतलब कि उसका ओरिजिन कहीं भी हो जाता है, लेकिन बाद में पता चला कि लाइफ की ओरिजिन जो है वो किसी प्री एग्जिस्टिंग लाइफ से ही होती है। तो फिर ये जो है कि सेल थ्योरी के, मॉडर्न सेल थ्योरी के कुछ पोस्टुलेट्स हैं, यहाँ पे भी कुछ पोस्टुलेट्स हमने लिखे हैं कि cell con cell contain heredity information. होता है ना कि सेल के अंदर डीएनए है, डीएनए से आपका एमआरएनए बनता है, सेल के अंदर डीएनए है, डीएनए से आपका जो है एमआरएनए बनता है, एमआरएनए से प्रोटीन्स बनते हैं। तो आपके मदर फादर के कैरेक्टर आपके अंदर आते हैं डीएनए के थ्रू, वो डीएनए फिर एमआरएनए बनता है एंड then वो आरएनए प्रोटीन बनता है। तो इसका मतलब कि सेल के अंदर जो हेरिडिटी यूनिट है, जो डीएनए है, वो आपके कैरेक्टर को आपके मदर फादर से सिमिलर करती है। होता है ना कि आप अपने मम्मी जैसा दिखते हैं, आप अपने पापा जैसे बिहेव करते हैं, तो वो सारे जो कैरेक्टर होते हैं वो आपके हेरिडिटी होते हैं और वो डीएनए से ट्रांसफ़र होता है। तो दिया है कि pass from cell to cell during cell division. Cell division जब हम पढ़ेंगे, हमारे फोर्थ यूनिट में हमको सेल डिवीजन पढ़ना है, वहाँ पे हम देखेंगे कि किस तरीके से डीएनए आरएनए का रेप्लिकेशन होता है, किस तरीके से वो एक सेल से दूसरे सेल में जाती हैं। तो यहाँ पे चीज़ें हम देखेंगे। फिर all cell are basically the same chemical composition, मतलब कि चाहे वो एक एनिमल का सेल हो या किसी और, अ, मतलब कि प्रोकैरियोट्स का सेल हो, अप्रॉक्सीमेटली जो उनके बीच में कंपोजिशन होता है, जैसे सेल प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गया, किस, अ, किस चीज़ों से मिलके बना होता है, तो वो सारी चीज़ें अप्रॉक्सीमेटली सेम होती है, कंप्लीटली सेम नहीं होती। जैसे एक एनिमल है, एक प्लांट है, उनके बीच में राइबोसोम्स भी होंगे, गोल्जी बॉडीज़ भी होंगे, ई आर भी होंगे, लगभग चीज़ें सेम होती है। तो ये चीज़ यहाँ पे दिया था। फिर energy flow, metabolism and biochemistry of life occurs within cell, मतलब कि एनर्जी का फ्लो जो है वो मेटाबॉलिज्म के थ्रू और मतलब कि मेटाबॉलिज्म के थ्रू होता है with in with in the cell. मतलब कि अगर एक सेल को रिक्वायरमेंट है तो उसकी एनर्जी किसी और सेल में ट्रांसफ़र की जा सकती है। तो ये सारे जो है कि सेल थ्योरी के पोस्टुलेट्स हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो सेल थ्योरी है उसके एक्सेप्शंस क्या है, क्योंकि बहुत सारे बाद में जो साइंटिस्ट आए उन्होंने बोला कि आपकी सेल थ्योरी ये चीज़ें एक्सप्लेन करने में, अ, नहीं कर पाई, तो वो सारे एक्सेप्शंस देखेंगे। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो कि हमारी यूनिट है। आपको ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए, अगर आपको वीडियो कम समझ में आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हमारे नवोदय बैच को अगर आपको ज्वाइन करना हो तो आप हमारे Helpline नंबर पे कांटेक्ट करिएगा, हमारी टीम आपको संपर्क करेगी और आपको जो है कि घर बैठे जो है कि सारे इन्फॉर्मेशन, आपको सारे स्टडी मटेरियल्स या फिर आपके जो, अ, इंपॉर्टेंट नोट्स है या फिर आपको जो भी चाहिए चीज़ें, क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं, कौन सी चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से पढ़ना है, प्रो-, प्रॉपर गाइडेंस आपको वहाँ पे हमारे बैच में मिलेगी। तो आप अपने उस बैच में जुड़िएगा और अपने फ्रेंड सर्कल्स में भी हमारे इस वीडियो को शेयर करिएगा। So thanks for watching my video. Next video में मिलते हैं।